Hello everyone, welcome back to Jazzy's kitchen. मैं आपकी दोस्त जैजी एक बार फिर से लेकर हाजिर हूँ आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सी रेसिपी। तो अब तक तो आप लोगों ने फ़ोटो में देख ही लिया होगा कि आज हम बनाने वाले हैं मलाई सोया चाप। ये मार्केट वाली नॉर्मल मलाई तंदूरी सोया चाप से बिल्कुल अलग है, क्योंकि आज हम तंदूरी नहीं, आज हम ग्रेवी मलाई सोया चाप बनाने वाले हैं। तो चलिए मेरे साथ चलते हैं हमारी किचन में और स्टार्ट करते हैं। तो मलाई सोया चाप बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले ली है फ्रोज़न वाली सोया चाप, जो कि इजीली हमारे मार्केट में अवेलेबल होती हैं। तो इसे हमें सबसे पहले करना है बॉयल, क्योंकि इसमें बर्फ़ जमी हुई है। तो हम फटाफट ले लेते हैं थोड़ा सा पानी और उसको डालते हैं पैन में और इसको हम एक उबाल आने देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि जब ये सॉफ्ट होगी ना तभी जो हमारी ग्रेवी है वो इसमें एब्जॉर्ब होगी। तो चलिए इसे हम फटाफट बॉयल कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा देर तक इसको बॉयल नहीं करना है, सिर्फ एक बॉयल दिलाना है जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। ज़्यादा देर तक अगर हम इसे बॉयल करेंगे तो ये हार्ड हो जाएगी, तो इसलिए एक बॉयल दिलाना है और अब हमें इसे स्ट्रेन कर लेना है। तो देखिए हमने इसको स्ट्रेन कर लिया है और इसको पाँच मिनट के लिए हमने स्ट्रेनर में ही रहने दिया था, जिससे कि ये थोड़ी ठंडी भी हो गई है। तो अब हमें जो इसकी स्टिक्स हैं उसे रिमूव कर लेना है। बहुत ही आसानी से रिमूव हो जाती है जब ये बॉयल हो जाती है अच्छे से। तो देखिए इसकी स्टिक जैसे रिमूव हो गई है, इसी तरह हमें बाकी सबकी भी स्टिक रिमूव कर लेनी है। और उसके बाद हमें इसको अपने हिसाब से जितने हम साइज़ में इसको चाहते हैं उस हिसाब से हमें इसको कट कर लेना है। बहुत बड़े हम इसके पीसेस नहीं करेंगे, बिकॉज़ ये अगर ज़्यादा बड़े पीसेस कर देंगे तो जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ज़रा से भी कसर रहेगी ना तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी, इसलिए हम इसके मीडियम साइज़ के ही पीसेस करेंगे। तो चलिए चाप को फ्राई करने के लिए हमने पैन रख दिया था ऑयल डालकर फ्लेम पर, जो कि ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। तो हम जो हमारी चाप है उसको डाल देते हैं ऑयल में और अच्छे से इसको हम फ्राई कर लेंगे अल्टा पलटा कर गोल्डन ब्राउन होने तक। जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है तब तक हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। और ध्यान रखिएगा कि हमें इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, क्योंकि हाई फ्लेम पर अगर हम इसे फ्राई करेंगे तो ये बाहर से तो लाल हो जाएगी बट अंदर से कच्ची रह जाएगी, इसलिए मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए जो हमारी चाप थी वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, चारों तरफ से बहुत ही सुंदर सा कलर आ गया है इसके ऊपर। तो चलिए हम फटाफट फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। तो चलिए चाप हमारी फ्राई हो गई है और अब हमने ले लिया है एक बोल जिसमें हमने डाल दिया है डेढ़ कप दही, यानी वन एंड हाफ कप। और ये कोई नॉर्मल दही है, कोई हंकर्ड या ऐसा कुछ भी नहीं किया मैंने, तो नॉर्मल दही है। और इसमें हम डाल रहे हैं आधा कप काजू की पेस्ट। मैंने काजू को दूध में भिगो कर रख दिया था और उसको मैंने बाद में पीस लिया है। तो दूध थोड़ा ज़्यादा था इसलिए वो थोड़ी सी पतली फॉर्म में हो गई है, आप थोड़ा थिक भी हो तो डाल सकते हैं। तो इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डाल रहे हैं दो टेबल स्पून घर की मलाई।
आप यहाँ पर क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ी मलाई हम बाद में डालेंगे क्योंकि malai chaap बना रहे हैं तो मलाई तो बनती है। तो अब हम इसको करेंगे अच्छे से विस्क, क्योंकि इस ग्रेवी को विस्क करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दही की ग्रेवी है तो ये फट सकती है, इसलिए इन तीनों चीज़ों को अच्छे से विस्कर से विस्क कर लें। तो देखिए हमने इसको अच्छे से विस्क कर लिया है और अब हमने रख दिया है फ्लेम पर एक पैन को, जो कि गहरे तले का बर्तन है, भारी तले का गहरा बर्तन है। इसमें हमने डाल दिया है एक टेबल स्पून ऑयल और एक टेबल स्पून बटर। ऑयल को हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हमारा बटर जले नहीं। तो चलिए बटर को भी हम अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। देखिए दोनों चीज़ें हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई हैं। तो अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं सबसे पहले दो बे लीव्स यानी तेज पत्ता। इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे एक मोटी इलायची और थोड़े से खड़े मसाले, जिसमें हमने ली है दो छोटी इलायची, थोड़ी काली मिर्च, थोड़ी लौंग। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से ऑयल में सौते कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि जो मोटी इलायची, लौंग और छोटी इलायची होती है, ये सब ऑयल बॉम्ब होती हैं, बहुत तेज़ी से ऑयल में कभी-कभी फट जाती हैं, तो आप जल सकते हैं, बी केयरफुल। इसके साथ ही साथ हमने यहाँ पर डाल दी है एक टेबल स्पून अदरक लहसुन हरी मिर्च की पेस्ट, जो कि हमने चॉप करके रखी हुई थी। तो एक से डेढ़ टेबल स्पून हम यहाँ पर डालेंगे और इसको भी हम अच्छे से ब्राउन कर लेंगे, अच्छे से पका लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है इसे। तो अब जो हमने दही की अपनी ग्रेवी बना के रखी थी उसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो देखिए हमने सारी ग्रेवी को डाल दिया है पैन में और अब इसको हमें अच्छे से चलाते हुए पकाना है तब तक जब तक कि इसमें एक अच्छा सा बॉयल ना आ जाए। तो बॉयल आने तक हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है। तो चलाते चलाते हम इसमें एक बॉयल आने तक इसको पकाएंगे। बहुत ज़्यादा देर इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें एक इसमें बॉयल लेके आना है। देखिए मैंने इस ग्रेवी में बहुत सारे खड़े मसाले डाले हैं, बट इन खड़े मसालों को हमें इस ग्रेवी में बिल्कुल भी नहीं रखना है। इस ग्रेवी की खास बात ही यही है कि हमें इन मसालों को बस इसका फ्लेवर देना है इस ग्रेवी में। इन मसालों को हमें इस ग्रेवी में बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो देखिए हमारी ग्रेवी में बॉयल आ चुका है। तो हम फ्लेम को मीडियम करके हम इसे एक से दो मिनट तक ग्रेवी को पकाएंगे ताकि जो ये हमने खड़े मसाले इसमें ऐड किए हैं इसका बहुत ही अच्छा सा सौंधा सा फ्लेवर जो है वो इस ग्रेवी में आ जाए। तो चलिए हमारी ग्रेवी पक चुकी है, हमने फ्लेम को कर दिया है ऑफ और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो अब हमें इस ग्रेवी को स्ट्रेन कर लेना है एक स्ट्रेनर के साथ। तो देखिए हमने सारी ग्रेवी को स्ट्रेन कर लिया है और स्पैचुला से दबाते हुए हम सारे मसालों का फ्लेवर इस ग्रेवी में निकाल लेंगे। तो चलिए हम वापस चलते हैं अपने पैन की तरफ। उसी पैन को हमने वापस रख दिया है फ्लेम पर और इसमें अब हम डालेंगे दो टेबल स्पून ऑयल और इस ऑयल को हम गर्म करेंगे हल्का सा। और अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। तो हमने यहाँ पर लिया है एक प्याज जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है, वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। इस प्याज को हमें पकाना है, सौते करना है, बट इसको हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा पिंक सा मतलब ट्रांसलूशन करना है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। तो बस चलिए हमारे प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाए, पिंक हो जाए, बस इतना ही हमें इसे पकाना है। तो अब जो हमने ग्रेवी स्ट्रेन करके रखी है वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
तो चलिए फटाफट उठा लेते हैं हमारी ग्रेवी और ग्रेवी को हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो चलिए हम इसे कर लेते हैं अच्छे से मिक्स और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे हमारे कुछ ड्राई स्पाइसेस। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे टेस्ट के लिए नमक। आप अपने हिसाब से नमक ले सकते हैं। मैं यहाँ वन टीस्पून सॉल्ट का यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए हमने डाल दिया यहाँ नमक और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हमारे बहुत ज़्यादा कोई स्पाइसेस नहीं जाते हैं। तो चलिए हम ग्रेवी को कर लेते हैं अच्छे से मिक्स और इसके साथ ही साथ मैंने यहाँ पर डाले हैं कुछ अदरक के लच्छे। तो ग्रेवी को हम कर लेंगे अब अच्छे से मिक्स और अब हमने यहाँ पर लिया है आधा कप दूध। तो आधा कप दूध में मैं डाल रही हूँ आधा कप पानी। तो पानी ऐड करेंगे हम दूध में और इसको हम इक्वल मात्रा में हम यहाँ पानी डाल रहे हैं। आप सिर्फ दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या सिर्फ पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधा दूध और आधा पानी लिया है और इसको ऐड कर दिया है हमारी ग्रेवी में, ताकि जब हम इसमें चाप को ऐड करेंगे तो अब हमने जो हमारी फ्राई की हुई चाप है उसको हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं। तो इस चाप को जब हम इसमें ऐड करेंगे और जब ये बॉयल होगी इसके ग्रेवी के साथ साथ, तो ये काफ़ी जो ग्रेवी का जो मॉइस्चर है काफ़ी हद तक ये एब्जॉर्ब कर लेगी। तो उसके लिए हमें इस ग्रेवी में मॉइस्चर चाहिए। हमें फ्लेम को कर देना है मीडियम पर और इसे लिड लगाकर पकने देना है तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए। तो चलिए इसको पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं क्या पोजीशन है इसकी। तो आप देख सकते हैं कि ग्रेवी जो है उसने ऑयल रिमूव कर दिया है और बहुत ही अच्छे से ये पक रही है और काफ़ी ग्रेवी जो है काफ़ी थिक हो गई है, क्योंकि जो हमारी चाप है उसने काफ़ी अच्छा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लिया है। तो चलिए हम यहाँ डालते हैं हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि है कसूरी मेथी। तो हमने यहाँ पर ली थी एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, जिसको हमने यहाँ पर इसमें ऐड कर दिया है। तो देखिए कसूरी मेथी डालते ही कितना अच्छा सा टेक्सचर आ गया ना, कितना कलरफुल, कितनी ब्यूटीफुल लग रही है ना, बिल्कुल मार्केट जैसी बनी है जैसी हमें मार्केट में मिलती है। उसका टेस्ट भी बहुत ही अमेजिंग है। तो हमारी ग्रेवी मलाई सोया चाप बिल्कुल रेडी है आपके लंच या डिनर में जाने के लिए। तो आप इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए और अपने मेहमानों को खिलाइए और तारीफ़ें लूटिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। मैं आपसे जल्दी ही फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.